असलाम लेकुम, मेरा नाम है नुमान, आप देख रहे हैं M.N.A. टिकनोलोजिस्ट आज हमें कैसे मीटर की बात करेंगे, यह एक ऐसा मीटर है जिससे आप किसी भी उलेक्ट्रोनिक्स कंपोनेंट को किसी भी पुरजे की वैलियो देख सकते हैं और यह value कैसे देख सकते हैं यह मैं आपको बता देता हूँ यह meter कुछ इस तरह का है देखें इसके उपर एक button लगा हुआ है इसके अंदर नोबल की battery है और इसके उपर एक jack दिया हुआ है blue color का जिसके उपर one two three और one one लिखा हुआ है one two three मतलब यह तीन इसके point है जहां पे किसी भी पुर्जे की तारे लगेंगी one two three तीनों लगलग से हैं उसके बाद जो right side पे चार पिने हैं वो one one है यहनि कि वो एक ही सारी तार है और left side पे जो one लिखा हुआ यह भी वही तार है यहनि कि कोई भी ऐसा पुर्जा जिसकी तीन तारे हों उसकी value आप इसमें देख सकते हैं यह meter आप उस पुर्जे की value भी बता देगा और यह भी बता देगा कि यह कितने voltage पे operate होता है और उस component का नाम क्या है वो नाम भी इसके display पे लिखा आ जाएगा तो यह मैं आपको practically करके दिखाता हूँ किस तरह काम करता है आप इस meter को देखने यह meter देखने में कुछ इस तरह का है जब इसे online लिया जाता है तो इस तरह के यह packet में आता है इसका model number है LCR T4 ESR meter तो यह packet में इसके सारे parts आते हैं इसको खुलने के बाद यह जो brown करके है यह सारे block बनाने के लिए इसमें यह mirror तरह के है जो वो plastic शीशा होता है उसका material है इसके ओपर यह paper लगा होता है यह paper इसके दोनों तरफ लगा होता है यह paper उतार के हम यह meter manufacture कर लेते हैं यह सारे part हैं इसके जरीए हम यह अपना meter त्यार कर लेते हैं बाकी इसको operate करने के लिए इसमें 9 वोल्ड की बैटरी होती है जब इसे online मैंने मंगवाया थे इसके साथ 9 वोल्ड की बैटरी नहीं आई तो 9 वोल्ड की बैटरी आपको अलगसे लगानी पड़ेगी और इस meter के अंदर जो राइशाइट पर बलेक लर की पिन नजर आ रही है यह पिन इसके अंदर मजूद नहीं होती यह मैंने खुद लगाई है कि इस meter के अंदर जो मैंने नोवोल्ड की बैटरी डाली है यह चार्जेबल है तो यह मैंने पिन लगा दी है कि जब यह बैटरी डिसचार्ज हो मैं बाहर से पिन लगा के इसको चार्ज कर लूँ तो यह जो बलेक लर की पिन आपको राइशाइट पर नजर आ रही है यह बाई डिफॉल्ट इसके साथ नहीं आई बाकी इस मीटर पर मैं मुखलिफ LED उसकुछ कंपोनेंट चेक करके बता देता हूँ आप वो देख लें कि यह किस तरह काम करता है और दूसरा मैं यह बता दू कि यह मीटर हमारा अलेक्टरोनिस के वो ही कंपोनेंट चेक करता है जिनकी मैकसिमम तीन तारे हों यह नी के दो वाली हो यह तीन हो यह दो तारे हो यहाँ पी ट्रांजिस्टर यह PNP न यह सारा बता देता है IC ग़रा को यह नहीं बताता और जो हमारे वोल्टीज रेगुलेटर IC होते हैं इसे जो रेगुलेटर IC हैं उनकी वैल्यू यह नहीं बताता यह मैंने इस पे चेक किया है बाकी जो सारे पूर्जिय यह सब की बता देता है मैं वाईसरवर को यहाँ पे खत्म करता हूँ आप यह सारी वीडियो देख लें मैंने किस तरह इसमें कंपोने लगाया और इसकी वैल्यू कैसे डिस्प्ले पे आ रही है उमीद है आपको समझ आजेगी मैं आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के साथ आप यह सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नए टॉपिक के सारी मुकमल वीडियो देख लें आपसे मिलूँगा किसी नहीं ख़िक के सारी मुकमल वीडियो देख लें झाल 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 झाल